तिरुपति मंदिर के लड्डुओं में जानवरों की चर्बी वाले घी के उपयोग को लेकर हो रही जांच पर सुप्रीम कोर्ट ने अस्थायी रूप से रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद एसआईटी को अपनी जांच तीन तारीख तक रोकने का निर्देश दिया गया है। राज्य के डीजीपी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है, इसलिए इस दौरान जांच में रोक लगी है। गौरतलब है कि इस मामले में जांच आज तीसरे दिन पहुँची थी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राजनीति और धर्म को मिलाने की अनुमति नहीं दी जा सकती। इससे पहले सोमवार को इस सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने सुझाव दिया था सॉलिसिटर जनरल इस मामले में सहयोग करे और ये तय करे कि एसआईटी की जांच जारी रहे या किसी स्वतंत्र एजेंसी से जांच कराई जाए। जस्टिस बी आर गवई और के वी विश्वनाथ की बेंच ने यह भी कहा कि जब सीएम चंद्रबाबू नायडू ने एसआईटी को इस मामले की जांच सौंपी थी तो उन्हें मीडिया में जाने की क्या आवश्यकता थी, कम से कम भगवान को तो राजनीति से दूर रखा जाए। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में मंदिरों से साई प्रतिमा को हटाने का मामला तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। बड़े गणेश मंदिर और इसके साथ साथ पुरुष पुरुषोत्तम मंदिर से साई की प्रतिमा हटाई गई है। इस मामले को हिंदूवादी संगठन ने जोरों शोरों से उठाया था। भगवान के मंदिर में साई की प्रतिमा न लगाए जाने की बात कही गई। इसके बाद मंदिर प्रबंधन की सहमति ली गई। इसके बाद प्रतिमाओं को हटाने का काम किया गया। सनातन रक्षक दल की ओर से इन प्रतिमाओं को हटाए जाने का अभियान चलाया गया। सनातन रक्षक बल के अध्यक्ष अजय शर्मा ने कहा कि मंदिर प्रबंधन की मंजूरी के बाद प्रतिमाओं को हटाया गया है। काशी के मंदिरों से साई बाबा की प्रतिमा हटाए जाने का मामला बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साई बाबा की प्रतिमा हटाने का सपा एमएलसी ने कड़ा विरोध किया। विरोध करते हुए काशी का माहौल खराब करने का आरोप लगाया गया है। बीते एक हफ्ते में सनातन रक्षक दल के प्रदेश अध्यक्ष अजय शर्मा की अगुवाई में बीते एक हफ्ते में चौदह मंदिरों से साई बाबा की प्रतिमाएं हटाई गई हैं। बिहार में बाढ़ से त्राहिमाम है। बिहार के दरभंगा जिले में नेपाल से आने वाले पानी ने कहर ढा दिया है। कोसी नदी से सटा दरभंगा का बड़ा इलाका पानी में आ, पानी में सराबोर नजर आ रहा है। स्कूल, कॉलेज, मंदिर और धर्म स्थलों में भी पानी भर गया है। बिहार में मानसून की कमी के बावजूद नेपाल में आई बाढ़ ने पूरे उत्तर बिहार में तबाही ला दी है। नेपाल द्वारा बारिश का पानी बिहार की तरफ छोड़े जाने से कई इलाकों में नदियों के बांध टूट गए और बाढ़ के हालात बन गए। लोगों के घरों में पानी घुस गया है, उनके खेत खलिहान सब डूब गए हैं। मजबूरी में लोग अपने जरूरी सामान और मवेशियों के साथ सुरक्षित स्थान ढूंढ रहे हैं। प्रदेश के 16 जिलों के इकतीस प्रखंड के चार लाख से अधिक लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। महाराजगंज में भी मुसहर समुदाय के आधा दर्जन से अधिक गांव और पंद्रह टोले बाढ़ से बुरी तरह से प्रभावित नजर आ रहे हैं।
पड़ोसी देश में जिस तरीके से बाढ़ की वजह से एक विकराल परिस्थिति वहां पे भी बनी है, पर जिसका असर हम लोगों के राज्य बिहार के लगभग 12-13 जिलों में हम लोगों को देखने को मिला। इसी का संज्ञान लेने और ज्यादा से ज्यादा मदद में तीव्रता दिलाने के उद्देश्य से कल से हम लोग कोसी के इलाके में ही हैं। कल रात्रि का प्रवास भी हम लोग का वहीं था और आज भी बाढ़ से प्रभावित कई जगहों का हम लोगों ने जायजा लिया। पहली प्राथमिकता तो ये थी कि जब पानी का स्तर एकदम से बढ़ा, जब बांध खोले गए और एकदम से जब पानी।
राजपथ में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। देखते रहे प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।